Excel tips and tricks part five. इसमें हम देखेंगे कि हमने करंट डेट एंड टाइम किस तरीके से ऐड करना है। जिस सेल में भी आपने करंट डेट ऐड करनी है वहाँ पे control and then semi colon जो है वो दबा दें तो वो करंट डेट आ जाएगी। और जिसमें भी आपने करंट टाइम डालना है आप कंट्रोल शिफ्ट और वही सेमी कॉलन वाला बटन दबाएंगे तो कॉलन आ जाएगा, उसको दबाएंगे तो आपके पास 10:41 पी एम जो इस वक्त टाइम हुआ है वो आ जाएगा। तो इस तरीके से आप टाइम डाल सकते हैं। अगर आपने डेट की फॉर्मेट चेंज करनी हो तो यहाँ पे जाके आप इसे लॉन्ग डेट भी कर सकते हैं। तो here you can see Friday July twenty ninth twenty twenty two. अगर इसे शॉर्ट डेट करना है तो आप इस तरीके से इसे शॉर्ट डेट कर सकते हैं। और टाइम की देखें, अगर फॉर्मेटिंग आती है तो आप टाइम को भी चेंज कर सकते हैं, but usually it's like this, see, तो आप टाइम को भी चेंज कर सकते हैं। Next one please.